Bonds पे ना बहुत सारे वीडियोस बनते हैं, तो मैं फिर से ए टू जेड आपको Bonds के पूरे बेसिक समझा के बोर नहीं करूंगा, क्योंकि आपको थोड़ी ना Bonds पे पीएचडी करनी है, आपको तो प्रैक्टिकल पॉइंटर्स चाहिए कि Bonds कितना रिटर्न दे सकते हैं, इन्वेस्ट करना कितना सेफ है, करना चाहिए कि नहीं, और सिलेक्ट कैसे करें। तो आज ना मैं Bonds पे जो तीन सबसे कॉमन क्वेश्चंस हैं उसके आंसर करने वाला हूं। जैसे पहला क्वेश्चन कि लोग बोलते हैं कि Bonds में इन्वेस्ट करो क्योंकि वो FD से ज्यादा रिटर्न देता है, लेकिन अगर FD से ज्यादा रिटर्न्स चाहिए तो मैं stocks में इन्वेस्ट कर दूंगा, वो तो मुझे और ज्यादा रिटर्न्स देंगे, मैं stocks को छोड़ के Bonds में पैसा क्यों लगाऊं? ये एक प्रैक्टिकल और बहुत सही सवाल है। सेकंड क्वेश्चन है कि आखिर ये कंपनीज Bonds इशू क्यों करती हैं, उनका क्या फायदा Bonds इशू करने में? और तीसरा, लोग बोलते हैं कि Bonds में इन्वेस्ट करो क्योंकि ये FD से ज्यादा रिटर्न्स देती हैं, लेकिन ये ज्यादा रिटर्न्स कैसे देती हैं, उसका प्रोसेस क्या है, कहीं रिस्क ज्यादा तो नहीं है, आपका पैसा रिस्क पे तो नहीं है। तो ये तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं pranjal kamra. आज जानते हैं Bonds का पूरा सच। और इस वीडियो के एंड में मैं आपको एक यूनिक ट्रिक बताने वाला हूं जिससे आप अपने Bonds के रिटर्न को ना डबल कर सकते हैं। जैसे अगर आपने कोई बॉन्ड लिया है जो आठ परसेंट का इंटरेस्ट रेट आपको देता है, लेकिन एक तरीके से आप उसको डबल करके पंद्रह परसेंट का रिटर्न भी पा सकते हैं। तो, तो इस वीडियो के एंड पार्ट को जरूर देखिएगा। तो सबसे पहले तो जानते हैं कि आजकल Bonds की इतनी बात क्यों हो रही है, Bonds इतने पॉपुलर क्यों हो रहे हैं। मैं अपना पर्सनल एग्जाम्पल लेता हूं। जब मैंने इन्वेस्टिंग शुरू की थी ना 2013-14 के आसपास, तो जैसा मुझे ध्यान है FD में ही दस परसेंट का इंटरेस्ट मिल जाता था, जो आज कुछ Bonds में भी नहीं मिलता। दस परसेंट का इंटरेस्ट FD में सात आठ साल पहले। लेकिन उसके बाद FD के इंटरेस्ट रेट्स ना तेजी से गिरे हैं। हालांकि inflation नंबर में भी चेंजेस आए हैं, बहुत सारे मैक्रो इकोनॉमिक फैक्टर्स भी बदल गए हैं, लेकिन एक मेजर फैक्टर और हुआ था कि डीमोनेटाइजेशन जब हुआ ना, लोगों ने धड़ाधड़ अपने पैसे बैंक्स में जमा कराए, तो बैंक्स के पास एकदम से अनप्रेसिडेंटेड अमाउंट में पैसा आ गया, खूब सारे डिपॉजिट्स आ गए, और अचानक से रातों रात लोन्स की डिमांड तो बढ़ने वाली थी नहीं, तो बैंक्स क्या करेंगे, लोन की डिमांड नहीं बढ़ी है लेकिन पैसे बहुत सारे आ गए हैं। ऐसे में वो लोगों को बैंक्स में पैसे डिपॉजिट करने से डिस्करेज करेंगे। वो चाहे वो खुद करें या आरबीआई को कन्विंस करें वैसा करने के लिए कि वो रेट्स घटा दे, लेकिन बेसिकली बैंक्स लोगों को डिपॉजिट करने के लिए डिस्करेज करेंगे जब बैंक्स के पास बहुत सारे डिपॉजिट्स हैं। डीमोनेटाइजेशन के बाद बैंक्स के पास बहुत सारे डिपॉजिट्स हैं, तो वो आपको FD करने से डिस्करेज कैसे करेंगे? इंटरेस्ट रेट को कम करके। पहले सात परसेंट मिलता था, अब पांच परसेंट लो। और इस कारण पिछले कुछ सालों में FD के इंटरेस्ट रेट खूब तेजी से गिरे हैं।
ऐसे कि FD को अब एक investment option माना ही नहीं जा सकता। आज से 10 साल पहले FD investment option होती थी क्योंकि वो inflation को स्लाइटली बीट करती थी, लेकिन आजकल बीट नहीं करती। तो FD ना अब एक सेविंग्स ऑप्शन है कि आपको पैसा पार्क करके रखना है, सुरक्षित रखना है और उसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा गिरे ना, इसका ध्यान रखना है, तो अच्छा ऑप्शन है। लेकिन क्या FD आपकी वैल्यू को ग्रो कर सकता है, आपकी वेल्थ को कंपाउंड कर सकता है? नहीं। जितनी महंगाई बढ़ेगी लगभग उतना ही आपका पैसा बढ़ेगा, और महंगाई पे टैक्स नहीं लगता, FD पे टैक्स भी लगता है। तो आफ्टर टैक्स रिटर्न्स अगर आप देखोगे ना तो वो महंगाई से नीचे हो जाते हैं क्योंकि महंगाई पे टैक्स नहीं लगता है। और इसीलिए Bonds, जिसमें कि बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर्स पहले इंटरेस्ट नहीं लेते थे, वो अब एक इंटरेस्टिंग investment option बनता जा रहा है और इसीलिए आज हम उसे बहुत ही आसानी से डिस्कस करने वाले हैं। पहले जानते हैं कि कंपनीज Bonds क्यों इशू करती हैं और Bonds पे FD से ज्यादा रिटर्न कैसे मिलता है। ये दोनों ना क्वेश्चंस कंबाइंड हैं, एक आंसर से ये दोनों सवाल सॉल्व होंगे। अब कंपनीज Bonds क्यों इशू करती हैं? कंपनीज बॉन्ड इसलिए इशू करती हैं क्योंकि उनको पैसे चाहिए, चाहे दूसरी कंपनी से, ऑर्गेनाइजेशन से, एचएनआई से या आम लोगों से बिजनेस करने के लिए उनको पैसे चाहिए। अब पैसे दो तरीके से मिलते हैं, या तो लोन मिलेगा या फिर वो अपनी कंपनी में स्टेक देंगे और उसके बदले में शेयर्स इशू करेंगे। अब वो शेयर्स इशू करेंगे तो उनकी कंपनी में शेयर होल्डिंग कम हो जाएगी, जो वो नहीं करना चाहते, तो वो लोन लेना चाहते हैं। अब लोन लेने के दो तरीके हैं, या तो वो बैंक से लेंगे या दूसरी कंपनीज या नॉर्मल रिटेल इन्वेस्टर्स से लेंगे। अगर वो बैंक से लेंगे तो उसको हम लोन कहेंगे, अगर वो दूसरी कंपनी से लेंगे या नॉन बैंकिंग इंडिविजुअल एंटिटी से लेंगे जैसे हम लोगों से, तो उसे बॉन्ड कहा जाएगा। जब वो नॉर्मल लोगों से या कंपनी से लोन ले रही है उसे बॉन्ड कहा जाएगा। तो कंपनीज को बिजनेस करने के लिए पैसा चाहिए, इसलिए वो बॉन्ड इशू कर रही है। लेकिन अब अगर कंपनी को बिजनेस करने के लिए लोन ही चाहिए तो वो बैंक से क्यों नहीं ले लेती, हमारे पास क्यों आ रही है लोन लेने के लिए? अब इसका आंसर बहुत सिंपल है। एक बैंक क्या है? इंटरमीडिएरी है। हमसे जिसके पास एक्स्ट्रा पैसे हैं वो जाके बैंक में पैसा डिपॉजिट करते हैं और जिसको लोन चाहिए बैंक उनको लोन देता है। यानी बैंक जोमैटो जैसा एक इंटरमीडिएरी है जो रेस्टोरेंट्स और ग्राहकों को प्लेटफॉर्म दे रहा है, नौकरी डॉट कॉम जो जॉब सीकर्स और जॉब गिवर्स को प्लेटफॉर्म दे रहा है, अमेजॉन जो प्रोडक्ट बायर्स और सेलर्स को प्लेटफॉर्म दे रहा है। तो बैंक लोन सीकर्स और लोन गिवर्स को एक प्लेटफॉर्म दे रहा है। अब कोई भी प्लेटफॉर्म एक कमीशन चार्ज करता है तो बैंक भी कमीशन चार्ज करता है। यानी बैंक से अगर कोई लोन लेने जाएगा तो उसको वो लोन महंगे में मिलेगा। तो कंपनीज क्या बोलती हैं कि आप डिपॉजिट करने आ रहे हो बैंक में, जिसमें बैंक कमीशन चार्ज कर रहा है, आपको आठ परसेंट देना चाहिए, पाँच ही परसेंट दे रहा है, हमको उसको लोन आठ परसेंट में देना चाहिए, वो हमको बारह परसेंट में दे रहा है। तो क्यों ना आपस में इस मिडिल मैन को हटाते हैं, बैंक को हटाते हैं, आप जो पैसा बैंक में डालने वाले हो वो सीधा हमको दे दो। बैंक में आपको पाँच छः परसेंट मिलते, हमसे नौ परसेंट ले लो, हमको बैंक बारह परसेंट चार्ज करता, हम आपको नौ परसेंट दे रहे हैं, दोनों का तीन साढ़े तीन परसेंट का फायदा बैंक को हटाते हैं, आप हमको पैसा दे दो, हम आपको बॉन्ड दे देते हैं। तो बैंक को किनारे करने के सिस्टम को बोलते हैं Bonds, और ये दोनों को सस्ता पड़ता है, इसलिए इसे किया जाता है। तो क्या बैंक सिर्फ एक मिडिलमैन है जो हमसे पैसे लेती है, कमीशन खाती है, आगे लोन देती है, जिसको लोन देती है वहां भी एक मार्कअप लगाती है? क्या बैंक का और कोई काम नहीं है? बैंक एक बहुत जरूरी काम और करती है, और यही डिफरेंस है FD में और Bonds में, और क्यों दोनों प्रोडक्ट्स अपनी अपनी जगह बहुत सही हैं। बैंक सिर्फ मिडलमैन का काम नहीं करती, बैंक एक और इंपॉर्टेंट काम करती है, वो रिस्क खुद पे लेती है। यानी अगर हम जाके बैंक में FD कराते हैं, हमको अगर हम सीधा बॉन्ड में पैसा लगाते हैं हमको 8-9% मिलता, FD में पाँच ही परसेंट मिल रहा है, तो 3% कम मिल रहा है, लेकिन उसके बदले में बैंक एक ज़रूरी काम कर रहा है। बैंक ये बोल रहा है आप FD कराओ, हम इसको आगे लोन देंगे, वो लोन हमने जिस कंपनी को दिया वो हमें पैसा वापस करे ना करे, आपको आपका पैसा वापस मिलेगा। यानी कल को बैंक ने जिस कंपनी को लोन दिया था अगर वो पैसा नहीं लौटाती तो वो रिस्क, वो लॉस बैंक सहन करेगा, आपको आपका पैसा मिलेगा। तो एक तरह से ये इंश्योरेंस है आपके पैसे का, और इंश्योरेंस लेंगे तो प्रीमियम देना पड़ेगा। यहाँ पे प्रीमियम क्या है कि आपको 8% के बदले पाँच ही परसेंट मिल रहा है, तो आपने 3% का प्रीमियम दे दिया आपके पैसे के इंश्योरेंस के लिए। तो ये फर्क है FD's में और Bonds में, और इस कारण Bonds ज़्यादा पे करते हैं क्योंकि उनमें ना कोई बिल्ट इन इंश्योरेंस नहीं है, कोई आपके बिहाफ पे आके ये गारंटी नहीं कर रहा कि ठीक है आपने टाटा का बॉन्ड खरीदा ना, अब टाटा पैसे दे ना दे मैं आपको पैसे दे दूंगा, ऐसा कोई इंश्योरेंस नहीं है। इसलिए रिस्क ज़्यादा है, इसीलिए रिटर्न ज़्यादा है। ये फर्क है Bonds और FD में। अब ना Bonds फंस जाते हैं FD और stocks के बीच। FD देती है 6% का रिटर्न, 5% का रिटर्न, stocks दे सकते हैं 13, 14, 15% का रिटर्न। तो जिसको ज़्यादा रिटर्न चाहिए वो stocks की सोचता है, जिसको कम रिटर्न्स चाहिए, सेफ्टी चाहिए, वो FD की सोचता है। Bonds इसके बीच के रिटर्न्स देते हैं 8 से 10%, तो ये बीच में फंस जाते हैं। अब हमने FD से इसको कंपेयर कर लिया, अब जरा इसको stocks से कंपेयर कर लेते हैं, क्योंकि ये नेचुरल क्वेश्चन है ना कि अगर मेरे को ज्यादा ही रिटर्न्स चाहिए और रिस्क ज्यादा लेना है तो मैं stocks में इन्वेस्ट करूंगा ना, मैं Bonds क्यों लूंगा। चलिए इसको भी समझते हैं। मान लीजिए Tata consultancy services, one of India's safest companies, TCS, Infosys, इस तरह की कंपनीज। अगर आप इनका शेयर लेंगे तो आपको किस साल कितना रिटर्न आएगा उसकी कोई गारंटी नहीं है। हाँ, आपको पता है कि पैसा डूबेगा नहीं, ये शेयर जीरो नहीं होगा, लेकिन इस साल ये शेयर 20% नीचे जाएगा कि 20% ऊपर जाएगा वो मार्केट पे डिपेंड करेगा। तो एक साल के, दो साल के रिटर्न्स आपके हाथ में नहीं है। हालांकि आपको पैसे की सेफ्टी पे कोई रिस्क नहीं है, कोई डर नहीं है, कंपनी डूब जाएगी ये भी कोई डर नहीं है, लेकिन रिटर्न्स पता नहीं है। और अगर ऐसे में मुझे एक साल में 10% का रिटर्न चाहिए ही चाहिए तो, तो मैं क्या करूंगा?
अब यहां पे Bonds आते हैं। Bonds अगर आप टीसीएस का ले रहे हैं तो आपको पता है कि टीसीएस पैसा लौटाएगी, टाटा ग्रुप की कंपनी है, ऐसा थोड़ी है कि टाटा ग्रुप Bonds पे डिफॉल्ट कर देगा। उसकी इतनी सारी रेप्यूटेशन है, इतनी सारी कंपनीज हैं, एक बॉन्ड किसी एक भी सब्सिडरी की टाटा ग्रुप का डिफॉल्ट हो गया ना तो पूरा ग्रुप धराशायी हो जाएगा। तो आपको पता है कि पैसा तो वापस आएगा, लेकिन Bonds आपको आठ नौ परसेंट की गारंटी भी दे रहे हैं कि आपको नौ परसेंट रिटर्न मिलेगा ही मिलेगा। और आपको ना अगले दो सालों में बीस परसेंट पैसा ऊपर से चाहिए था, आपके पास लाख रुपए हैं, दो साल बाद आपको एक लाख बीस हजार की जरूरत है और ये बॉन्ड आपको वो गारंटेड रिटर्न्स दे रहा है। अब टाटा ग्रुप डूब जाएगी, डिफॉल्ट कर देगी, आपका पैसा नहीं मिलेगा, ये भी रिस्क नहीं है और रिटर्न्स भी गारंटेड है। तो जब आपको मीडियम टर्म में, शॉर्ट से मीडियम टर्म में गारंटेड रिटर्न्स चाहिए, FD से ज्यादा चाहिए, तो यहां पे Bonds एक अच्छा ऑप्शन बन जाता है। अब Bonds में रिस्क क्या है? वही रिस्क है जो हम सोचते हैं जब हम किसी दोस्त को या रिलेटिव को या किसी जान पहचान वाले व्यक्ति को पैसे उधार पे देते हैं। पैसे वापस नहीं आए तो, वो भाग गया तो, पैसे वापस नहीं कर पाया तो। तो जैसा मैंने बताया Bonds क्या है, आप कंपनी को लोन दे रहे हो, उसके बदले में वो आपको सर्टिफिकेट दे रही है कि हाँ मैंने इस बंदे से इतने साल के लिए इतने पैसे लिए हैं और बदले में मैं पर ईयर इतना इंटरेस्ट दूंगी, ये वो कंपनी आपको बोल रही है। अब सबसे बड़ा रिस्क क्या है? डिफॉल्ट रिस्क, कि अगर वो कंपनी पैसे नहीं दे पाई तो। अब इसको आपको रोकना है ना, वरना कहाँ तो आप सोच रहे थे कि मैंने लाख रुपए दिए उस कंपनी को, अब हर साल मुझे इस पे दस हज़ार रुपये मिलेंगे, वो दस हज़ार रुपये मिलना तो छोड़िए, आपके लाख रुपए भी डूब गए। तो ये सबसे बड़ा रिस्क है Bonds में पैसा लगाने के लिए। इसको आप कैसे रोकोगे? इसको रोकने के कुछ मैकेनिज्म्स हैं। क्रेडिट रेटिंग, बहुत सारी क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज हैं। जब भी किसी कंपनी को पब्लिक से पैसा उठाना है तो उसमें से एक क्रेडिट रेटिंग एजेंसी से उस कंपनी को अपने Bonds की क्रेडिट रेटिंग करवानी होती है। ट्रिपल ए रेटिंग सबसे सेफ होती है, डबल ए उससे कम, ए उससे कम, फिर ट्रिपल बी, बी, ऐसे बहुत सारी कैटेगरीज हैं। आप सिंप्लिसिटी के लिए ये ध्यान रखिए कि अगर कोई भी बॉन्ड की रेटिंग सिंगल ए से कम है, ट्रिपल बी या उससे कम है, तो आपको उस बॉन्ड को नहीं छूना है, वो बहुत रिस्की है। आपको A, double A, triple A में ही रहना है। जितनी हाई रेटिंग रहेगी उतनी सेफ्टी ज़्यादा रहेगी। उसका एक दूसरा मतलब भी है, जितनी हाई रेटिंग आप उतना सेफ्टी सीक कर रहे हो, आप उतनी सेफ्टी की ओर जा रहे हो, यानी इंटरेस्ट रेट आपका रिटर्न उतना कम होता जाएगा। ऐसा क्यों होगा? क्योंकि अगर कोई कंपनी बहुत सेफ है, मान लीजिए टीसीएस या इन्फोसिस, तो उसको पैसा देने वाले तो बहुत लोग मिल जाएंगे ना, तो उसके पास बहुत सारे लोन गिवर्स हैं। तो एक तरह से वो रिवर्स ऑक्शन कर रहा है, वो बोल रहा है बताओ सबसे कम में मुझे कौन देगा, जो सबसे कम में देगा मैं उससे पैसा लूंगा। तो इस कारण इन कंपनी के इंटरेस्ट रेट कम होते हैं। आप समझिए कि सात परसेंट के आसपास, साढ़े सात परसेंट के आसपास, इसके आसपास इसके इंटरेस्ट रेट्स होते हैं। कोई रिस्की कंपनी है जिसको कोई पैसा नहीं दे रहा, उसको बैंक भी पैसा नहीं दे रहा, बारह परसेंट पे बैंक भी पैसा नहीं दे रहा, तो वो क्या बोलेगा, मुझे कोई तो पैसा दे दो, मेरे से पंद्रह परसेंट ले लो, मेरे से फोर्टीन परसेंट ले लो, लेकिन मुझे पैसा दे दो। तो जितना ज़्यादा रिस्क, यूजुअली ये हमेशा सही नहीं है, जितनी लोअर क्रेडिट रेटिंग होगी और जितना ज़्यादा रिस्की वो कंपनी होगी उतने ज़्यादा रिटर्न्स ऑफर करेगी। इसका मतलब ये नहीं है कि हम उस बॉन्ड को जाके खरीद लें। stocks में, म्यूचुअल फंड्स में कई बार हम पास्ट रिटर्न्स देख के खरीद लेते हैं। Bonds में आप कूपन रेट देख के, कूपन रेट यानी कि वो कंपनी आपको कितना रेट ऑफर कर रही है, कितना इंटरेस्ट ऑफर कर रही है, ये देख के सिर्फ आप नहीं ले सकते हैं। तो एक तो आपको क्रेडिट रेटिंग देखनी है कि वो बहुत ज़्यादा सेफ है। दूसरा आपको खुद भी ये चेक करना है कि वो ब्रांड, वो जो बॉन्ड आ रहा है उस कंपनी का जो ब्रांड है वो ब्रांड कैसा है। यानी टाटा ग्रुप है तो आपको पता है कि टाटा ग्रुप कोई छोटे से बॉन्ड पे भी कभी डिफॉल्ट नहीं करने वाली। वो रिलायंस है, एच डी एफ सी है, कोई सरकारी बॉन्ड है, तो ये लोग डिफॉल्ट नहीं करने वाले। तो भले ही क्रेडिट रेटिंग कुछ भी हो, वो ग्रुप डिपेंडेबल होना ज़रूरी है। तो ग्रुप कैसा है इसको आप अपने लेवल पे भी ज़रूर देख लीजिए। जैसे मैं अगर Bonds में निवेश करूं तो मैं हमेशा सेफ वेल नोन ग्रुप्स की तरफ जाऊंगा और अपने दिमाग में ये सोचूंगा क्या ये कंपनी इस बॉन्ड में पैसा एक इंस्टॉलमेंट भी ना चुकाए ऐसा करेगी। अगर मुझे ये लगेगा ना नहीं यार, वो 100 करोड़ का अगर इंस्टॉलमेंट नहीं देगी ना तो 1000 करोड़ का उसका पब्लिक रिलेशन, पब्लिक इमेज का नुकसान हो जाएगा, तो वो ऐसा नहीं करेगी, तो वहां से मुझे कंफर्ट आता है। तीसरा, आपको एक और चीज देखनी है और ये बहुत इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है, आर्बिट्राज। आर्बिट्राज क्या होता है? देखिए, मान लीजिए कोई बॉन्ड है डबल ए रेटेड जो 10% इंटरेस्ट दे रहा है। अब तभी रिलायंस को खूब सारा पैसा चाहिए, लाखों करोड़ रुपए चाहिए अचानक से। तो रिलायंस क्या बोल रहा है कि बैंक्स तो मुझे इतना पैसा दे नहीं सकते और मेरे पास इंटरेस्ट देने की काबिलियत है, तो मैं 11% पे 1 लाख करोड़ रुपए पब्लिक से उठाऊंगा। अब रिलायंस है तो उसको ट्रिपल ए रेटिंग भी मिल गई, और जो पिछली कंपनी थी जिसका बॉन्ड आपने लिया हुआ था वो डबल ए रेटेड है और 10% इंटरेस्ट है। रिलायंस ट्रिपल ए रेटेड और 11% इंटरेस्ट दे रही है। तो अब क्या होगा, आपके जो 10% वाले बॉन्ड की वैल्यू है ना, जो आपने डबल ए वाला बॉन्ड ले रखा था 10% इंटरेस्ट पे, मार्केट में सब उससे चिढ़ने लग जाएंगे, ये भी कोई बॉन्ड है, इससे अच्छा तो रिलायंस वाला आ गया, यानी आपकी बॉन्ड की वैल्यू कम हो जाएगी। तो देखिए, बॉन्ड में भी ना दो चीजें होती हैं कि मान लीजिए किसी कंपनी ने 5 साल के लिए लोन लिया आपसे 100 रुपए और वो हर साल आपको 10% का इंटरेस्ट देगी, 5 साल बाद आपके 100 रुपए जो प्रिंसिपल था वो वापस करेगी। आपने वो बॉन्ड ले लिया सोच के कि हाँ मैं 5 साल रुक सकता हूँ। अब आपको 2 साल बाद कुछ अर्जेंसी आ गई, लेकिन वो कंपनी तो आपको 3 साल बाद ही पैसा देगी, उसने 5 साल के लिए आपसे लोन लिया है, तो आप बॉन्ड कंपनी को तो दोगे नहीं, वो लेगी नहीं। तो आप बॉन्ड एक्सचेंज पे, ऑनलाइन बॉन्ड मार्केट प्लेस पे वो बॉन्ड किसी और को बेच सकते हो, कॉमन पब्लिक को, जो वो बॉन्ड खरीदना चाहती है। यानी बॉन्ड से आप मैच्योरिटी के पहले भी निकल सकते हो, उसको सेकेंडरी मार्केट में बेच के। तो अब अपन पिछले वाले एग्जाम्पल की तरफ आते हैं कि रिलायंस एक बॉन्ड ले आया ट्रिपल ए, जिसके कारण आपके डबल ए रेटेड बॉन्ड की वैल्यू कम हो गई। अब मान लीजिए आपका वो डबल ए रेटेड बॉन्ड आपने 100 रुपए में एक लिया था जो 10% इंटरेस्ट देता था।
लेकिन क्योंकि अब Reliance triple A rated bond ला रहा है तो सारा पैसा वहां लग रहा है, तो आपके बॉन्ड की वैल्यू गिर के अस्सी रुपए हो गई सेकेंडरी मार्केट में। अब सोचिए अगर कोई अस्सी रुपए में उस बॉन्ड को ले ले और उसको रिटर्न कितना मिलने वाला है, कंपनी तो टेन परसेंट ही रिटर्न देगी, ten percent of face value. Face value यानी कि वो बॉन्ड जिस प्राइस पे इशू हुआ था, वो बॉन्ड सौ रुपए पे इशू हुआ था, तो कंपनी तो सौ रुपए पे दस परसेंट इंटरेस्ट देती रहेगी, यानी दस रुपए देती रहेगी। आपने बॉन्ड खरीदा था अस्सी रुपए में, यानी अस्सी रुपए में खरीद के आपको दस रुपए का रिटर्न मिल रहा है, तो आपका रिटर्न टेन परसेंट से ज़्यादा हो गया, आपका रिटर्न बारह परसेंट के आसपास हो गया। और अब अगर आप अस्सी रुपए में उस बॉन्ड को खरीद रहे हैं तो आपके लिए ना वो रिलायंस वाले बॉन्ड से भी बेटर हो गया। तो यहाँ से हमको एक चीज़ ये पता चलती है कि आपको क्रेडिट रेटिंग देखनी है, आपको ये देखना है कि वो बॉन्ड का कूपन रेट यानी वो बॉन्ड कितना परसेंट इंटरेस्ट दे रहा है वो देखना है, प्लस आपको एक तीसरी चीज़ देखनी है यील्ड टू मैच्योरिटी। सबसे ज़रूरी एस्पेक्ट्स में से एक है जब आप एक बॉन्ड खरीदेंगे, यील्ड टू मैच्योरिटी, क्योंकि बॉन्ड आपने किस प्राइस पे खरीदा, कंपनी ने किस प्राइस पे इशू किया वो अलग बात है, आपको कितना रिटर्न मिलेगा ये डिपेंड करेगा कि बॉन्ड आपने किस प्राइस पे खरीदा। तो आपने जिस प्राइस पे खरीदा उस पे आपका रिटर्न कितना है। आपने अस्सी रुपए पे खरीदा बॉन्ड और आपको दस रुपए मिलने वाला है, तो आपका रिटर्न दस परसेंट नहीं है, उससे ज़्यादा है। तो जो आपका रिटर्न अब है वो है आपकी यील्ड टू मैच्योरिटी। तो अगर कई बार ना हम सोचते हैं कि अगर दस परसेंट वाला बॉन्ड है, दस परसेंट कूपन रेट वाला, तो हमारा दस परसेंट का रिटर्न होगा। नहीं, Bonds में आपको आर्बिट्राज अपॉर्चुनिटी मिलती है। अगर आप सही टाइम पे सही बॉन्ड खरीद लें तो आप पंद्रह परसेंट भी कमा सकते हैं, आप उससे ज़्यादा भी कमा सकते हैं। तो बॉन्ड में हमेशा आपको आर्बिट्राज अपॉर्चुनिटीज ढूंढनी है। तो अब मैंने आपको बता दिया है कि बॉन्ड लेने से पहले आपको क्या-क्या देखना है। और अच्छी बात यह है कि अब ना आप the fixed income dot com पे जाके किसी भी बॉन्ड की क्रेडिट रेटिंग देख सकते हो, उसकी मैच्योरिटी कब है, किसने उसको इशू किया है, कूपन रेट कितना है, यील्ड टू मैच्योरिटी की इंपॉर्टेंस मैंने आपसे डिस्कस की, आप वो देख सकते हो कि आपका रिटर्न कितना होगा। ये सब कुछ आपको the fixed income dot com पे मिलेगा। इनफैक्ट आप वहां से Bonds खरीद भी सकते हो, और वो Bonds कहाँ स्टोर होंगे पता है? जहां ऑलरेडी आपके stocks स्टोर्ड होते हैं आपके Demat Account में। तो अलग से कोई झंझट नहीं है कि मेरे Bonds कहाँ रखे हुए हैं। इनफैक्ट अगर आप कभी सेल करना चाहो तो सेल करने में भी तो फिक्स्ड इनकम आपकी हेल्प कर सकता है। जैसे आपने कोई बॉन्ड ले लिया दस साल वाला, अब आपको पाँच साल बाद निकलना है, आप नहीं रुक सकते, कुछ इमरजेंसी आ गई, लेकिन मार्केट में कोई बायर आसानी से मिल नहीं रहा, तो यहाँ भी the fixed income dot com आपको असिस्ट करेगा कि आप उस बॉन्ड से निकल सको। तो हर वो एस्पेक्ट जो आपको बॉन्ड सिलेक्शन, बॉन्ड बाइंग और बॉन्ड सेलिंग, ये सारे प्रोसेस में ज़रूरत है, वो सब कुछ आपको मिल जाएगा the fixed income dot com पे, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये प्लेटफॉर्म सेफ है, रेगुलेटेड है, और आपको जो बेस्ट मार्केट के क्यूरेटेड Bonds है ना, वो सारी एग्रीगेट होके आपको एक ही प्लेटफॉर्म पे मिल जाती है। तो अलग-अलग बॉन्ड के लिए आपको अलग-अलग जगह जाना नहीं पड़ता। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मैं लाता रहूंगा ऐसे और बहुत सारे videos. This is pranjal kamra signing off. Bye bye.